Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं आप सबको रेडीमेड कुर्ती में कैसे स्लीव्स अटैच करने हैं ये बताऊंगी और बहुत ही आसान तरीका बताऊंगी, जिसके लिए आपको ना तो कोई फार्मूले की ज़रूरत है ना ही किसी मेजरमेंट के। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर एक कुर्ती ले ली है और जो इसमें जो है देखिए जो गोल साइड होता है यानी जो स्लीव्स का साइड होता है वहाँ हमें थोड़ी सी इसकी जो है स्टिचिंग खोलनी पड़ती है, साइड की स्टिचिंग। देखिए मैंने इतना सा खोल लिया है, लगभग डेढ़ या दो इंच देख सकते हैं आप। इस इसको खोल के स्लीव्स अटैच करने से ये बहुत इजीली हो जाती है। तो देखिए मैंने साइड की जो है सिलाई खोल ली है। सेम इस साइड भी, दोनों साइड में ही हमें स्लीव्स अटैच करनी है, इसलिए मैंने दोनों में ही थोड़ी थोड़ी इसकी स्टिचिंग खोल ली है, देख सकते हैं यहाँ पर। अब जो है फ्रेंड्स, आप इसका शोल्डर जॉइंट देखिए, हमें जॉइंट से ही जो है स्लीव्स को अच्छे से अटैच करनी है। तो ये देखिए अब हमारा जो ये स्लीव्स मैंने ले ली है। तो देखिए स्लीव्स के नीचे हमें जो है ऑलरेडी यहाँ पर सिलाई लगाई हुई है, तो हमें नीचे स्टिच करने की ज़रूरत नहीं है। तो अब जो है हम स्लीव्स को डबल फोल्ड कर लेंगे। और देखिए जो इसका ऊपर वाला शेप है, यानी कि देखिए जो राउंड शेप है, वहाँ ऊपर हमें एक कट लगानी है छोटी सी, ताकि इसके मिडिल में एक पॉइंट हो जाए, इसका एक सेंटर पता चल जाए हम लोग को। तो देखिए मैंने इसके मिडिल में एक कट लगाया है। अब जो है हमें इसको मेन पार्ट के साथ, यानी हमें इसको कुर्ती के साथ इसको अटैच करना है। तो मैंने कट इसलिए लगाया है ताकि जो है हमारे कुर्ती का शोल्डर और ये कट इक्वल रहे। तो देखिए अब मैं यहाँ पर दिखाऊंगी आपको। तो जो हमारा आर्म होल वाला साइड है, हमें वहाँ पर इसको अटैच करना है। तो देखिए इसके लिए देखिए सबसे पहले हमें इसका आर्म होल वाला साइड लेना है और देखिए इसका मिडिल पार्ट, यानी कि जो शोल्डर होता है कुर्ती में वो इसका मिडिल पार्ट है, और स्लीव्स में तो हम लोगों ने पहले ही एक पॉइंट कर लिया है। तो जब हम इसको अटैच करेंगे तो इन दोनों का मिडिल पार्ट एक जगह होना चाहिए, तो हमारा जो है स्लीव्स परफेक्ट बैठेगा। अगर स्लीव्स के कपड़े ज़्यादा हो तो आप एक्स्ट्रा दोनों साइड में रखिए, लेकिन मिडिल पॉइंट दोनों का एक ही होना चाहिए। तो देखिए मैं यहाँ पर रख दे रही हूँ और इस तरह से हम लोग इसको स्लीव्स को अटैच कर लेंगे। अंदर की तरफ हाफ इंच का कपड़ा रखेंगे। देखिए कुछ इस तरह से मैं इसको अटैच कर लूँगी और मिडिल पार्ट दोनों का एक ही जगह होना चाहिए। तो देखिए हम लोग इसके ऊपर पर सिलाई लगा लेंगे और ये जो है कुर्ती सीधे की तरफ ही रहेगी और स्लीव्स भी हमारा सीधा ही रहेगा।
तो देखिए यहाँ पर जो हमें इसी तरह से स्टिच करते हुए जाना है, अंदर की तरफ हाफ इंच का कपड़ा रखते हुए, और दोनों कपड़े को देखिए सीधा ही रखना है और इसको जो है स्टिच करते करते इसका मिडिल पॉइंट भी एक ही जगह रख के स्टिच करते जाना है। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही आसान है, इसके लिए आप लोगों को किसी वीडियो की भी ज़रूरत नहीं है। लेकिन जो एकदम बिगनर्स है, जो लोग कभी नहीं लगाए हैं, स्लीव्स अटैच नहीं किए हैं, तो इस तरह से कर सकते हैं। ये एकदम सही तरीका है और बहुत ही आसान तरीका है। तो देखिए मैंने यहाँ पर जो है इसको पूरी तरह से अटैच कर लिया है, देख सकते हैं। ये देखिए इसका एक स्लीव्स तो हम लोगों ने अटैच कर लिया है और सेम जो है हमें इसी प्रोसेस से दूसरा स्लीव्स भी अटैच करना है। और देखिए इसके बैक पे मैंने जो हाफ इंच का कपड़ा कहा था वो है, सेम हमें दूसरे स्लीव्स को भी लगा लेना है। तो फ्रेंड्स आप लोग में कितने लोग ऐसे हैं जो इस तरह से स्लीव्स अटैच करते हैं, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मैंने इस तरह के बहुत सारे वीडियोस अपलोड किए हैं कि कैसे साड़ी में फॉल्स लगाने हैं, कैसे हम लोग फटे कपड़े को रिफू कर सकते हैं। तो आप लोग अगर नहीं देखे हैं तो जल्दी से जाइए और उस वीडियोस को देखिए। और चैनल पर अगर नए हैं, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब भी कर ले, क्योंकि मैं हर रोज़ बहुत आसान तरीका लेके आती हूँ जिससे आप लोग घर बैठे ही कटिंग और स्टिचिंग सीख सकते हैं। तो देखिए इसी तरह मैंने दूसरे स्लीव्स को भी अटैच कर लिया है। अब जो है हम इसके स्लीव्स को जो है स्टिच करेंगे और साथ ही जो है kurti की फिटिंग्स भी करेंगे। तो देखिए फिटिंग्स करने का भी मैं आसान तरीका बता रही हूँ आप लोग को कि जो भी हमारा चेस्ट हो हमें उससे डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रख के फिटिंग्स करनी है, ये सूट के लिए, सूट या kurti. तो ये हमारा थर्टी सिक्स साइज़ का kurti है, तो इसको मैं फिटिंग्स जो है ट्वेंटी पे कर रही हूँ, यानी कि एटीन पे तो थर्टी सिक्स होता है डबल करने पे, तो मैं इसको जो है ट्वेंटी पे कर रही हूँ फिटिंग्स। और जितना भी हम लोग इसका मार्जिन रखेंगे दोनों साइड में इक्वल, चाहे वो एक इंच हो या डेढ़ इंच। अब देखिए मैं यहाँ पर स्लीव्स की गोलाई का माप ले रही हूँ पाँच, और इस तरह से जो है स्लीव्स के साथ ही हमें जो है चेस्ट को भी स्टिच कर लेना है। देखिए कुछ इस तरह से हमें एक साथ ही चेस्ट को भी देखिए इसी तरह से मैं ड्रॉ कर ले रही हूँ और सेम ऐसे ही मैं स्टिच भी करूँगी। तो रेडीमेड कुर्तीज़ में जो है फिटिंग्स करने का यही परफेक्ट तरीका होता है, आप लोग ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा। और अगर kurti कैसे बनानी है, सूट फिटिंग्स कैसे करनी है, इसके लिए भी मेरे चैनल पे आपको बहुत सारी वीडियोस मिल जाएगी, तो आप लोग जाके ज़रूर देखिएगा।
तो देखिए मैं इसी तरह जो है इसको पूरा स्टिच कर लूँगी। ये जो है एक एलाइन कट कुर्ती है, इसलिए इसमें कोई कट नहीं है। तो मैं पूरा को ही जो है ऊपर की तरफ फिटिंग्स रखते हुए नीचे नॉर्मल स्टिच करते जाऊँगी। देखिए अब दूसरे साइड को भी मैं सेम उसी तरह से जो है मेजरमेंट करके स्टिच कर लूँगी। और फ्रेंड्स एलाइन कट्स कुर्तीज़ में जो है ऊपर का हिस्सा ही फिटिंग्स होता है, नीचे का जो है वहाँ बस हम हाफ इंच की सिलाई लगाएंगे, नीचे कोई भी फिटिंग्स नहीं होगी। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि ऊपर की तरफ मैंने जो है एक इंच का मार्जिन रखा है और नीचे जो है हाफ इंच का ही स्टिच लगाया है। तो ये देखिए हमारा कुर्ती और साथ ही स्लीव्स अटैच हो चुका है। आप देख सकते हैं इसका फाइनल लुक। तो देखिए कितनी परफेक्ट ये सेट हुई है। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए रोज़ कुछ नया देखने के लिए और घर बैठे कुछ नया सीखने के लिए। तो मिलते हैं कल साढ़े पाँच बजे, तब तक के लिए हर हर।